नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में पहले तो आम लोगों को ही धमकी मिलती थी, लेकिन अब बिहार में बड़े-बड़े विधायकों तक को नहीं बख्शा जा रहा है, उन्हें तक जान से मार डालने की धमकियां मिल रही है। दरअसल बिहार के नरकटियागंज से बीजेपी के विधायक रश्मि वर्मा को कॉल कर कुछ अपराधियों ने धमकी दिया है और कहा है कि आपको पिस्टल या गोली से नहीं बल्कि AK47 से उड़ा देंगे, आप बाहर तो निकलिए, आपको हम अच्छे से स्कैन कर रहे हैं, अगर ठीक से रहना है तो मुंह बंद करके रखिए। तो देखिए, अब बिहार में अपराधियों का मनोबल इस कदर बढ़ गया है, बिहार में अपराधियों के मंसूबे इस तरह बढ़ गए हैं कि पहले आम लोगों को चलते रास्ते में उड़ा दिया करते थे, लेकिन अब विधायक तक को, नेता तक को नहीं छोड़ रहे हैं। बीजेपी के विधायक रश्मि वर्मा को कॉल कर धमकी दी गई है और कहा गया है कि आपको पिस्टल या कट्टा नहीं बल्कि AK47 से उड़ा देंगे। क्या कुछ इस पूरे मामले में क्या कुछ निकल कर सामने आया है, हम आपको बताते हैं। नरकटियागंज से बीजेपी विधायक रश्मि वर्मा को फोन कर धमकी मिली है। धमकी देने वाले ने कहा, अब कट्टा पिस्टल नहीं बल्कि AK47 चलेगी, लाल बत्ती से चलना भूल जाओगी, हम तुम्हें स्कैन कर रहे हैं, एसपी से मेरे बारे में पूछ लेना। इस मामले में विधायक ने रविवार को पुलिस से मौखिक शिकायत की है। धमकी की कॉल रिकॉर्डिंग पुलिस को सौंपा है। विधायक के मुताबिक 16 फरवरी को करीब 3 बजे शाम में अपराधियों ने 3 बार फोन कर धमकी दी। विधायक को धमकी मिलने के बाद पुलिस महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। आपको बताएं, विधायक रश्मि वर्मा को फोन कर बदमाश ने कहा कि अब चंपारण में कट्टा और पिस्टल नहीं बल्कि AK47 चलेगी, हम तुम्हें स्कैन कर रहे हैं, मैं जब फोन करूं तो उठाओ और हमारी बात सुनो, तुम विधायक हो ना, बहुत बड़ी पोस्ट है तुम्हारी, ठीक से नहीं, ठीक से रहो, नहीं तो लाल बत्ती की गाड़ी में चलना भूल जा, भुला देंगे, आलतू फालतू मत समझना मुझे, मेरा नाम एसपी दीपक रंजन से पूछ लेना। हालांकि विधायक ने यह भी बताया है कि उन्होंने फिलहाल पुलिस को रिटर्न में कुछ भी लिखकर नहीं दिया है। पुलिस ने पूरी घटनाक्रम को गंभीरता से लिया है, जिसके बाद उनकी सुरक्षा बढ़ा दी गई है। 10 फरवरी को नरकटियागंज नगर के चिकपट्टी रोड में ड्रेस हाउस के संचालक विकास चंद्र गोयल से अपराधियों ने 20 लाख रुपए की रंगदारी मांगी थी। 11 फरवरी को व्यवसायी के बेटे किशन कुमार ने, ने शिकारपुर थाने में शिकायत की और उसी दिन रात में अपराधियों ने उसके पैर में गोली मार दी। मोतिहारी में अस्पताल में भर्ती व्यवसायी किशन से मिलने गई नरकटियागंज विधायक के सामने ही अपराधियों ने फोन कर वहां भी घायल व्यवसायी को धमकाया। इसके बाद विधायक एक्शन मोड में आ गई। एसपी, डीएसपी समेत तमाम आला अधिकारियों से बात कर व्यवसायी की सुरक्षा की मांग की। इस घटना के बाद बेतिया पुलिस हरकत में आई और घायल व्यवसायी को सुरक्षा देते हुए किसी अन्य अस्पताल में शिफ्ट किया गया। इसके बाद से अपराधियों की नजर में विधायक खटकने लगी थी, जिसका नतीजा हुआ कि अब अपराधी विधायक को भी धमकी देने से बाज नहीं आ रहे, वह फोन कर विधायक को ही धमकी देते जा रहे हैं। आपको बताया, रश्मि वर्मा 2015 में भाजपा ने टिकट नहीं दिया था, फिर वह वह चुनाव लड़ी थी। उन्होंने धमकी भरा खत मिलने की शिकायत पुलिस से की थी। पत्र में लिखा था, तुम्हारे चुनाव लड़ने और नॉमिनेशन करने से हम लोगों के लक्ष्य में बाधा पहुंच रही है। अगर तुम चुनाव नहीं लड़ती और नामांकन नहीं करती तो ये तुम्हारे और तुम्हारे बच्चों के लिए अच्छा होगा। इस धमकी भरे खत को लेकर रश्मि वर्मा ने भाजपा की प्रत्याशी रेणु देवी और तब के सांसद सतीश दुबे पर आरोप लगाए थे, क्योंकि खत के नीचे एसडी और आरडी लिखा हुआ था। विवाद का सिलसिला यही नहीं थमता है। हंगामा तब मच गया जब रश्मि वर्मा के कार्यालय के बाहर टाइम बम होने की खबर मिली। इस बम के साथ भी धमकी भरा खत था, जिसको लेकर रश्मि वर्मा ने शिकारपुर थाने में शिकायत की थी। टाइम बम होने की खबर से पुलिस की नींद उड़ उड़ी थी। जांच के लिए मुजफ्फरपुर से विशेष टीम बुलाई गई, जिसके आपको बताया जिसमें बम निकली नकली निकला। इसके बाद रश्मि वर्मा की सुरक्षा कड़ी कर दी गई। माना जा रहा है कि इस घटना के कारण ही रश्मि वर्मा को खूब सहानुभूति मिली और उन्हें निर्दलीय होने के बाद भी उनतालीस हजार दो सौ वोट मिले। चुनाव खत्म होने के बाद जब जांच पूरी हुई तो पता चला कि धमकी भरा पत्र भी बम की तरह नकली था। इस मामले में पुलिस ने रश्मि वर्मा के करीबियों से पूछताछ की, जिसमें ये पता चला कि यह काम उनके करीबी रहे सहनवाज नाम के एक शख्स ने किया है। सहनवाज ने कहा था कि रश्मि वर्मा ने खुद अपने कार्यालय में ये बम रखवाया था। पूरी पूछताछ में पूर्व विधायक रश्मि वर्मा का नाम इस पूरे प्लान में मास्टरमाइंड के तौर पर जो है सामने आता है। हालांकि 2020 में भाजपा ने उन्हें नरकटियागंज से टिकट दिया और वह चुनाव जीत गई। तो देखिए, आ, लगातार सुर्खियों में रहने वाली भाजपा की नरकटियागंज से विधायक रश्मि वर्मा एक बार फिर से सुर्खियों का मुद्दा बनी हुई है और इस बार इन्हें धमकी मिली है। दरअसल कुछ अपराधियों ने फोन कॉल करके इन्हें धमकी दिया है और कहा है कि लाल गाड़ी से चलना तुम्हारा हम भुलवा देंगे, पिस्टल या कट्टा नहीं बल्कि अब AK47 चलेगा और तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए ये अच्छा रहेगा कि तुम लोग चुपचाप रहो। तो देखिए, बिहार में जहां एक तरफ बिहार के डीजीपी आर एस भट्टी लगातार में बिहार पुलिस प्रशासन और बिहार में सुरक्षा बनाए रखने के लिए लगातार नए नए इंतजाम कर रहे हैं, इतना ही नहीं अब तो आ, बाइक पेट्रोलिंग भी शुरू कर दी है। तो वहीं दूसरी तरफ अपराधी लगातार अपराधियों का मनोबल बढ़ता नजर आ रहा है। लगातार बिहार में दिन दहाड़े गोलियां चलती नजर आ रही है और अब इस मामले इस पूरे विवाद में विधायक तक शामिल होते नजर आए, विधायक तक को नहीं छोड़ा जा रहा, उन्हें भी कॉल कर धमकी दी जा रही है। तो चलिए इस खबर में बस इतना ही और भी वीडियोस और अपडेट्स के लिए आप देखते रहे News4Nation.